दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी delegate insecticide के बारे में। इसका केमिकल कंपोजिशन क्या है, मोड ऑफ एक्शन क्या है, कौन कौन सी फसलों में आप यूज में ले सकते हैं, कौन कौन से इंसेक्ट को ये प्रभावी रूप से कंट्रोल करता है, प्राइस क्या है, डोज क्या है, combination क्या है और सावधानियां क्या-क्या रखनी चाहिए, संपूर्ण जानकारी कवर करूंगी। तो अगर delegate insecticide को यूज करना चाह रहे हैं, इस वीडियो को बिना स्किप किए कंप्लीट जरूर देखना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहें। dow agro science के delegate insecticide में केमिकल कंपोजिशन आता है spinetoram 11.7% SC यानी सस्पेंशन कंसंट्रेट फॉर्म में ये आता है, लिक्विड गाढ़े फॉर्म में ये आता है। यह ब्रॉड स्पेक्ट्रम systemic insecticide होता है जो कि स्पिनोसिन क्लास का insecticide है। और इसके मोड ऑफ एक्शन की बात करूँ तो ये इंजेक्शन और कॉन्टैक्ट एक्शन इसमें आता है, यानी कि इसको इंसेक्ट खाने के बाद में स्टमक पॉइजन का काम करता है और इंसेक्ट को किल करता है और उसके साथ साथ ही कॉन्टैक्ट एक्शन भी इसमें आता है। तो इस तरीके से ये इफेक्टिव रूप से इंसेक्ट को कंट्रोल करता है। ट्रांसलेमिनार एक्शन भी इसमें आता है। उससे क्या होगा कि पत्तियों के ऊपर अगर आप स्प्रे करते हैं और नीचे की साइड कोई इंसेक्ट है तो वो भी किल हो जाते हैं। ये पत्तियों से ऊपर से नीचे की तरफ जाता है, पत्तियों के नीचे छुपे हुए इंसेक्ट को भी ये किल करता है। और इनके साथ ही ये टारगेट इंसेक्ट को ही कंट्रोल करता है, यानी अच्छे इंसेक्ट हैं जैसे कि लेडी बर्ड बीटल वगैरह, तो इनको ये किसी तरीके का नुकसान नहीं पहुंचाता है। ये इसका बहुत ही अच्छा बेनिफिट है। अब अगर फसलों की बात करूं कि कौन-कौन सी फसलों में इसको यूज में ले सकते हैं, तो सभी प्रकार की सब्जी वर्गीय फसलें जैसे मिर्च, टमाटर, बैंगन, प्याज, आलू, गोभी, उसके साथ ही तरबूज, खरबूज, धान, कपास, सोयाबीन, मक्का, मूंग, उड़द और बागवानी में भी आप यूज कर सकते हैं। कौन-कौन से इंसेक्ट को ये कंट्रोल करता है तो thrips, aphids, jassids, leaf miner, fruit borer, फल छेदक जिसे कहते हैं, कैटरपिलर, हॉपर्स, इल्ली, जितने भी प्रकार के यानी कि रस चूसने वाले और चबाने वाले कीट होते हैं उन सबको ये कंट्रोल करता है। प्राइस की बात करूँ तो 100 एम एल की बोतल लगभग नौ सौ अस्सी रुपये के समथिंग मार्केट में अवेलेबल होती है। प्राइस थोड़ी सी इसकी ज़्यादा है, लेकिन ये बहुत ही इफेक्टिव insecticide होता है।
और इसकी परफेक्ट डोज है आधा एमएल से एक एमएल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके आप अपनी फसलों में स्प्रे करेंगे। यानी दोस्तों, अगर इल्ली, सुंडी इनका प्रकोप नहीं है, आपके फसलों में फ्रूट बोरर, फल छेदक वगैरह का प्रकोप नहीं है, सिर्फ एफिड्स, जैसिड्स, थ्रिप्स वगैरह का प्रकोप है, तो आधा एमएल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके स्प्रे करेंगे तो भी अच्छा रिजल्ट आपकी फसलों में देखने को मिलेगा। लेकिन फल छेदक है, कैटापिलर्स हैं, होपर्स है, यानी इल्लियों का प्रकोप बहुत ज़्यादा है और उसके साथ साथ ही रस चूसने वाले कीटों का भी प्रकोप है, यानी चबाने वाले और चूसने वाले सभी प्रकार के इंसेक्ट का प्रकोप हो रहा है। जैसे बारिश के समय, ह्यूमिड क्लाइमेट के समय ज़्यादा होता है, तो उस समय आप एक एम एल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके स्प्रे कर सकते हैं। और एक एकड़ के लिए आप इसको 100 एम एल से 180 एम एल तक यूज कर सकते हैं। और सावधानी के तौर पे इसका जब भी स्प्रे करें आप सुबह या शाम के समय ही करें, गर्मियों में दोपहरी के समय या कभी भी दिन के समय आप स्प्रे नहीं करना है। और सेकंड सावधानी कि फ्लोरिंग स्टेज में इसका यूज ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर भी अगर इंसेक्ट का प्रकोप ज़्यादा है तो इसकी डोज आप कम ही यूज करें और स्प्रे भी मॉर्निंग या इवनिंग के समय ही करेंगे। जब हनी बी का काम है आपके प्लॉट में, हनी बी आ रही हो, उस टाइम आप इसका स्प्रे ना करें। और ड्यूरेशन की बात करूँ तो इसका असर आपकी फसलों में 10 से 15 दिन तक बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। और combination की बात करूँ तो इसके साथ में चिपको ज़रूर यूज करना है, क्योंकि बहुत ही कॉस्टली प्रोडक्ट है, तो इसलिए इसके साथ में चिपको ज़रूर यूज कर लें। अगर इसके साथ में दोस्तों कोई insecticide आप मिलाना चाह रहे हैं, मिक्स करके combination तैयार करना चाह रहे हैं, तो इस वीडियो के नीचे comment करें मुझे, मैं ज़रूर जल्दी से जल्दी आंसर करने की कोशिश करूंगी कौन सा insecticide आप मिक्स कर सकते हैं और कौन सा नहीं कर सकते। वैसे इसके साथ में ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये अकेला ही बहुत ही इफेक्टिव insecticide होता है। जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।